Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ bhindi posto. तो मैंने यहाँ पे भिंडी को अच्छे से धोकर सुखा लिया है। अब हम इसे काट लेंगे। तो हम इसके आगे और पीछे के हिस्से को पहले काटेंगे, फिर हम इसे बीच से एक बार कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे सारे भिंडियों को काट लिया है। अब हम कढ़ाई को गर्म करेंगे और इसमें तीन टेबलस्पून सरसों का तेल डालेंगे और हाफ़ टी स्पून काला जीरा डालेंगे। अब हम इसमें कटे हुए भिंडी को डाल लेंगे। भिंडी को हमें पाँच छः मिनट तक भून लेना है। अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। इसके बाद हम इसे थोड़ी देर और भून लेंगे। भूनने के बाद अब हमें इसमें दो टेबलस्पून पोस्तों का पेस्ट डाल लेना है। पोस्तों के पेस्ट डालने के बाद हम इसे थोड़ी देर और भून लेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कप पोस्तों के पेस्ट का ही पानी डाल लिया है। अब हम इसे चला लेंगे। अब हम इसमें दो कटी हुई हरी मिर्च को डाल लेंगे और इसे ढककर 10 मिनट के लिए पका लेंगे। 10 मिनट भिंडी को मैंने पका लिया है। अब हम ढक्कन को हटा लेंगे और इसे एक दो बार अच्छे से चला लेंगे। Bhindi posto बनके तैयार है। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे। आप भी अपने घरों में bhindi posto की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। यह बहुत ही झटपट बन जाता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.